प्रश्कार जी मिरनामे मीनू बताने जा रही हूँ सूर अर्द देनी की असान बीदी जानिये चौड़ा कान की बाते व्यदी काल में सूर अपासना अनवरत चली आ रही है भगवान सूर के उदे होते ही संपूर जगत का अंधिकार नश्ट हो जाता है वो चारो और प्रकाशी प्रकाश पैल जाता है सस्टी के मैदपूर अधार है सूर देखता सूर की क्रड़ों को आप साथ करने से शरीर और मन इस्फूर्थी मान होता है नीमिद सूर को अर्द देने से हमारी नेतरत छंता में ब्रद्धी होती है बल, तेज, प्राक्रम, यश एवं उस्था बढ़ता है आए जाने सूर अर्द देने की चौदा काम की बाते सूर अर्द देने की विधी सब रथम प्राता काल सूर देखते पूर्ण शुद्ध होकर इस्नान करे तत्पशात उदित होते सूर के समक्ष आसन लगाएं आसन पर खड़े होकर तामे के पात्र में पवित्र जल ने उसी जल में मिश्री मी मिलाएं कह जाते हैं कि सूर को मीठा जल चड़ाने से जनम कुड़नी के दूशित मंगल का उप्चार होता है मंगल शुभो तब उसकी शुभता में ब्रद्धी होती है जैसे ही पूर्व दिशा में सूर्या गमन से पहले नरंगी करणे प्रसफुटित होती दिखाईते हैं आप दोनों हातों से तामे के पातर को पकड़ कर इस तरहें जल चड़ाएं कि सूर्य जल चड़ाती धार से दिखाई दे साथमा प्राता काल का सूर्य कोमन होता है उसे सीधे देखने से आखों की जोती बढ़ती है अटवा सूर को जल दीमे दीमे इस तरह चड़ाएं की जलधारा आसन पर आग गिरे नाकी जमीन पर नवा जमीन पर जलधारा गिरने से जल में समहित सूर उर्जा धत्ती में चली जाएंगी और सूर अर्ध का संभुड लाप आप नहीं पा सकेंगे अर्ध देते समे निम्न मत्र का पाठ करें ओ एही सूर्य सहस्त्राक्षो तेजो राशे जगत्पते अनुकंपय माम भक्तया ग्रेणा धर दिवाकरा ग्यारवां ओम हीम हीम सूर्याए सहस्र किर्णाए मनोवांचित फलं देही तेही स्वाहा बारवां तक पश्यात सीदे हाथ की अंजुरी में जर लेकर अपने चारो ओड चड़कें तेरवां अपने स्थान पर ही तीन बार घूम कर परिक्रमा करें चौदा आसन उठाकर उसे स्थान को नमन करें धन्यवाद मेजे चनल को सब्सक्राइब चलोग करें